कॉत पॉलो कॉंट 2 संज्रीज च्लपासे was betrays क्लासे तो आज हमारा टॉपिक है अप्रेतिग सेह्टेम को जानकारी लेने से पहले हम पीविज क्लास के में तुस भात कर लेते हैं प्रीविज क्लास में हम लोगोंने के आप्तिकेशन सॉफवयर के अंतरगत ही हमारा था ऑपरेटिंग सिस्टम तो आज हमारा टॉपिक है आप इसे ब्रीफिली में पढ़ेंगे ओपरेटिंग सिस्टम के बारे में आप सभी जानते हैं कि इसका हम मुवाइल या कांप्यूटर में करते हैं मवाइल या कंप्यूट हमारी जिन्दगी का एक हिसा बन गया है जिसके बिना हम आज एक काम भी नहीं कर सकते हैं ठीक इसी तरह मुबाइल और कंप्यूटर को काम करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया है जो उनके लिए बेहज़ जैसे कि हम इनसान के सरीर में बहुत से अंग होते हैं जो हमें सारे काम करने के लाइक बनाते हैं भले ही कोई बॉड़ी पार्ट्स काम करना बंद कर दे पर हम सर्वाइब करते हैं लेकिन कोई मुख्य चीज है जैसे सोल निकाल दी जाए सरीर के सारे बॉड़ी पार्ट्स होने के बाब जूद वह ऐसा ही हाल होगा हमारे कंप्यूटर औ वे मुवाइल और कंप्यूटर स्टार्ट नहीं होगा इसलिए ऑपेटिंग सिस्टम बहुत ही महत्पून किस्सा होता है किसी भी मुवाइल यह कंप्यूटर फून लैप्टॉप पीसी का यह एक सिस्टम सौफवेर है जो हार्डवेर और सौफवेर के भी सारे काम को संचलन करता है ऑपरेटिंग सिस्टम एक ऐसा सौफवेर है जो यूजर और कंप्यूटर के बीच इंटरफरेंस प्रदान करता है जिसके जर्ये यूजर कंप्यूटर के साथ कॉम्निकेट कर पाता जैसे Game, Photoshop, MS Word, Chrome, etc. जैसे application, application को run करने के लिए अपने टास्क को पूरा करने के लिए एक platform की चरोत होती है, यह हमें OS प्रदान करता है, बिना OS के computer विकार है, computer operating system, एक छोटे छोटे प्रोग्राम का समूह होता है, जिससे एक साथ जोड़कर system storage में रखा जाता है, यह एक ही प्रोग्राम का समूह है, जो computer के resource है, जिससे hardware और उनके कारे को manage करता है, computer के hardware अपने बल परकार नहीं कर सकते हैं, ना ही किसी के साथ interact कर सकते हैं, इसलिए operating system द्वारा की जाने वाले electronic signal के द्वारा भी hardware अपना काम पूरा कर पाता है, OS में, OS computer में load होने वाला पहला program होता है, यह computer के hardware और software के बीच में breeze की तरह काम करता है, ताकि यह दोनों एक दूसरे के साथ असानी से interact कर सके, There are so many kind of operating system, but उनका काम एक ही है, यूजर के साथ computer के साथ communicate करना, यूजर को computer के साथ communicate करवाना ही इनका काम होता है, Some examples, Windows OS, Linux OS, Mac OS, यह सारा जो है example है, चल यह definition देख रहे हैं, An operating system is a collection of system program that control the operations of the computer system, मैंने आपको बतलाया था, कि operating system जो है, वो collection of program होता है, जो control करता है computer system के सारे operations को, और यह एक तरीके का program होता है, जो act करता है, अब जानेंगे कि OS क्या काम करता है, OS, computer के सबसे जरूरी program होता है, जो कि सभी simple और important काम को work करता है, like keyboard द्वारा input की जा रहा है, key को समझना, output को screen में so करना, hard disk या file या directory को manage करना और computer के सारे चीज़ों को communicate कर पाता है, इसके अलाबा और भी काम करता है, memory management, primary memory या main memory के management को ही memory management कहा जाता है, operating system primary memory हर एक कार को track करता है, जैसे कौन सा भाग use में है, कौन सा नहीं है, memory कहा यूज हो रही है, कितनी memory यूज हो रही है, इसका पता लगाता है OS, और मांगने पर memory उपलब्द भी करवाता है OS, multi processing के time, OS खुद ही decide कर लेता है कि किस प्रक्रिया को कब और कितनी memory मिलनी चाहिए, जब सारे प्रोग्राम फिनिस हो जाता है, और सारे allocate memory को बापस अंजर्ब कर लेता है, और second है आपका processor management, processor management में आपकी process, जैसे आप 123A आप process दिये हैं, इस सारे process को manage करता है आपका operating system, और third है device management, सारे आपके device को manage करता है, like आपके printer, hard disk, hard driver, keyword, mouse, इस सारे चीज़ को manage करता है आपका operating system, and fourth है file management, आपके सारे files को manage करता है, operating system, and last security, security OS हमारे system को unauthorized access करने से रोपता है, मतलब कि आपके अलावा कोई और user बीना आपके agreement से आपके computer को use नहीं कर सकता, इसके लिए OS passport देने की फूरी independence देता है, अब हम जानेगी operating system कितने परकार के होते हैं, यह हम आपको बतलाएंगे नहीं, दोस्तों मैं आपको बतला दू, Sunrise Classes एक डाली बेस कोचिंग सेंटर है, जो इंडियन स्टाइस्टिकल सर्विस की preparation करवाती है, अगर आप आईसस की preparation कर रहे हैं, तो आप अपने preparation को consistent बनाने के लिए Sunrise Classes को join कर सकते हैं, आपको यहां पे testories भी provide किया जाता है, अगर आप testories जोइन करना चाहते हैं, तो आप Sunrise Classes को join कर सकते हैं, यह testories आपको three year के लिए valid है, for minimal price, at minimal price यह आपको valid है,